तो एक बहुत अच्छी खुशखबरी आई है, उत्तर प्रदेश पुलिस सेवा के अंदर साठ हज़ार वैकेंसी निकली हुई है। साठ हज़ार दो सौ लगभग, यानी कि इसमें सभी लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा और हाइट वगैरह भी इसमें बहुत कम मांगी गई है। जैसे कि मैं मोटे मोटे तौर पे आपको बता देता हूँ, जैसे कि महिलाओं की जो हाइट मांगी गई है वो है चार फुट आठ इंच और लड़कों की हाइट मांगी गई है वो पाँच पाँच के करीब मांगी गई है। और अगर अगर आप S C S T community से बिलोंग करते हो तो आपकी और छूट ज़्यादा मिल जाएगी और एज की छूट भी इसमें बहुत ही ज़्यादा दी गई है और साठ हज़ार वैकेंसी कोई कम नहीं होती है। देखते हैं इसकी डिटेल, भर्ती, एजुकेशन, पढ़ाई लिखाई, इसके अंदर क्या क्या मांगा गया वो सब देखते हैं इसमें धीरे धीरे करके, ठीक है। अब ये जो वैकेंसी निकली है ये आपकी निकली हुई है तेईस तारीख को, यानी कि आज आज ही निकली, ये नोटिफिकेशन आज ही निकला हुआ है, ये तेईस को निकली हुई है। और इसमें जो है बताया गया है, इसकी वेबसाइट ये है, इस वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं और फुल इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं इसकी। अगर आप पूरी जानकारी और अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए तो वो आपको यहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं, यहाँ से इसमें ये है इसकी वेबसाइट। अगर आपको ये पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आपको यहाँ से मिल जाएगा। और इसकी ये आज ही रिलीज़ हुआ है तेईस को, तेईस दिसंबर को हुआ है। और इस, इसका जो लेटर नंबर है वो ये है, उत्तर प्रदेश में निकली हुई है पूरे साठ हज़ार वैकेंसी, ग्रेड पे बावन बीस है और दो हज़ार दो हज़ार है। और जो मैट्रिक्स जो है इक्कीस सौ सात सौ के अंतर्गत दी गई है। आगे की इन्फॉर्मेशन देखते हैं, पूरी एजुकेशन डिटेल वगैरह देखते हैं। इसके अंदर ये देखिए किस किस को कितनी पोस्ट दी गई है। जो जर्नल है, जर्नल वालों को पोस्ट दी गई है आपकी चौबीस हज़ार, ई डब्ल्यू एस को दी है छः हज़ार चौबीस और अन्य पिछड़ा वर्ग सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ, अनु एस सी को बारह हज़ार छः सौ पचास, अनुसूचित जनजाति को बारह सौ। टोटल ये देखिए साठ हज़ार दो सौ चवालीस पोस्ट है इसके अंदर। और इसमें जो है महिलाओं के लिए होंगे और पुरुषों के लिए भर्ती होगी। और इसका जो आवेदन ऑनलाइन अप्लाई करना है वो आपको करना है सत्ताईस तारीख से, सत्ताईस दिसंबर से आप इसके जो ऑनलाइन वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। और जो इसकी last date है वो है सोलह जनवरी है। और इसकी जो फ़ीस वगैरह भी आप जो सबमिट इसके अंदर इस जो आप फिल करोगे उसके अंदर अगर आपको कुछ एडिट करना है, कोई कुछ संशोधन करना है कुछ, तो उसकी जो तारीख होगी वो होगी आपकी अट्ठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस। और इसकी फ़ीस जो है वो है चार सौ रुपये निर्धारित की गई है। जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरोगे, सबमिट करने के बाद वो आपसे पैसे मांगेंगे, ऑनलाइन आपको करना होगा। अब देखते हैं इसमें योग्यताएं जो मांगी गई है वो भारत का नागरिक होना चाहिए, भाई तिब्बत के लोग भी भर सकते हैं इसमें, नेपाल वगैरह भी भर सकते हैं। और जो शुरू से जंजिबार, तंजानिया और जो युगांडा वगैरह जो बहुत पहले से जो उनके बच्चे बच्चे जो रह रहे हैं उनके लिए ये, और वो लोग भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। ये थोड़ा कानून की लॉ के हिसाब से कुछ दिया हुआ है। बाकी यूपी ऑल इंडिया के सारे बच्चे भर सकते हैं। इसमें कम से कम जो है दस बारहवीं पास होना चाहिए, दसवीं और बारहवीं पास होना चाहिए सरकारी मान्यता प्राप्त किसी संस्था से, ये नहीं कि किसी ने घर में खोल रखा है उसके द्वारा।
और इसमें होगा, और अपील करने से जो कोई भी आवेदन कर रहा है उस बच्चों को ये ध्यान रख लेना चाहिए कि वो उसके पास डिग्री उसके हाथ में होनी चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं कि वो बारहवीं में पढ़ाई कर रहा है, दसवीं में पढ़ाई कर रहा है और वो भी उसका रिजल्ट पेंडिंग है, ऐसा कुछ नहीं है। उसका रिजल्ट बिल्कुल उसके हाथ में डिग्री होनी चाहिए, पास होना चाहिए, वरना बाद में रिजेक्ट कर देंगे अगर सिलेक्शन उसका हो भी जाता है तो। उसके बाद जो है अगर कोई सबसे ज़्यादा उसके बाद से उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा। अगर किसी के पास कुछ ज़्यादा ही अगर हाई डिग्री क्वालिफिकेशन वगैरह होगी तो उसके अंदर उसको प्राथमिकता दी, दी जाएगी। जैसे कि आप ये देखिए, डो एक है, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट होगा ओ लेवल का, उसको वरीयता दी जाएगी। फिर किसी ने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष तक के सेवा की होगी, उसको भी प्राथमिकता दी जाएगी। और किसी जो एनसीसी के बच्चे होते हैं जिसके पास बी सर्टिफिकेट होगा, बी और सी होगा, उनको भी काफ़ी अच्छे नंबर दिए जाएंगे। आयु, आयु के देख, देख लेते हैं। पुरुषों की होगी उसकी कम से कम जो होगी 2023 को 18 साल वो कंप्लीट कर चुका होना चाहिए, यानी कि 1 जुलाई 2023 को वो 18 साल का कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर वो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक में हुआ है 18 का 2023 में, तो वो नहीं होगा, जुलाई से पहले का होना चाहिए। और 22 और जो और 22 वर्ष की आयु, आयु प्राप्त ना की हो, अर्थात 2 जुलाई इसकी डेट ऑफ बर्थ ये होनी चाहिए, 2001 से पहले का ना हो और 2000 बाद का ना हो। बाकी एस सी एस टी वाले जो होंगे ना, उनको छूट मिली गई है, ये जनरल वालों के लिए ही है, आप उसके अंदर अपने 5 साल वगैरह जोड़ सकते हो। महिलाओं के लिए भी इसमें है भाई 2001 जुलाई 2023 तक 18 साल पूरी कर लेनी चाहिए और अट्ठानवे से पहले की नहीं होनी चाहिए, और एस सी एस टी वगैरह को छूट दी जाएगी। यहाँ पे देखिए नीचे लिखा हुआ है। चरित्र प्रमाण पत्र आपको मिल ही जाएगा, वहाँ पर आपको एस डी एम से बना सकते हैं या पुलिस वेरिफिकेशन के थ्रू भी आप अपना प्रमाण पत्र बना सकते हैं। बाकी केंद्र शासित जो संघ संस्था के वगैरह है, उनको जो पहले से अंदर कर रहे हैं उनको एक तरह से पदोन्नति दी जा सकती है। वैवाहिक स्थिति ऐसी होनी चाहिए भाई, उस, उसका कोई पंगा नहीं चल रहा होना चाहिए, बीवी ने कोई केस नहीं डाल रखा होना चाहिए, एक बीवी पहले से जिंदा है हिंदू कानून के अनुसार और वो दूसरी हिंदू महिला के साथ शादी कर रहा है, उनमें आपस में झगड़ा चल रहा है, पंगे चल रहे हैं, सिलेक्शन हो जाता है, बाद में उसको पता चलता है डिपार्टमेंट को कि उसकी भाई बीवी ये भी थी, उधर भी थी, इधर भी थी, और बाद में उसको फ्रॉड में पाया जाता है, उसको तुरंत लात मार के निकाल दिया जाएगा। इसमें ये कहने का है उस। और शारीरिक क्षमता में होना चाहिए, मैं बिल्कुल जल्दी जल्दी बताऊँगा भाई, आंखें वगैरह बिल्कुल ठीक ठाक होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको दूर का दिखता नहीं है, पास का नहीं दिखता, उसको कलर ब्लाइंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे भी हो जाता है कभी कभार किसी भी एज में कि उसको लाल पीला नीला कुछ नज़र नहीं आता, उसको सिर्फ सफ़ेद सफ़ेद नज़र आता है, उसी को कलर ब्लाइंड कहते हैं। और उसकी आंखें और उस शरीर से हष्ट-पुष्ट और सही तरीका होना चाहिए, क्योंकि फिजिकल टेस्ट होगा, अंदर कुछ उसकी बीमारी वगैरह निकल गई, मान लो दौड़ होगी, फिजिकल टेस्ट होगा, दौड़ होगी और वो चलो छुपा के चला जाएगा कि भैया उसका हार्ट का ऑपरेशन हुआ है, उसको दमा कुछ दमा की बीमारी थी कुछ थी, और बंदा दौड़ने लगा और वहीं पे वो ट्रैक पे मर गया गिर के, तो उसकी वो खुद ही जिम्मेदार होगा।
भर्ती की प्रक्रिया वही है आपका, पहले फिजिकल टेस्ट होगा, फिर आपका रिटन टेस्ट होगा और उसमें रिटन के 300 नंबर का लिखित परीक्षा होगी, दो घंटे का एग्ज़ाम होगा और उसके अंदर जो चार विषय होंगे, पहला विषय होगा सामान्य ज्ञान, दूसरा होगा सामान्य हिंदी और तीसरा होगा थोड़ा बहुत गणित होगा इसमें और मानसिक योग्यता होगी और फिर वो मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि एवं तार्किक क्षमता, वो रीजनिंग जो नॉर्मली आजकल जो हर एग्ज़ाम में आता है। फिर और इसमें फिर होगा आपका माइनस बी इसमें इसमें जो गलत उत्तर देने पे आपको माइनस बी नेगेटिव मार्किंग भी है और डेढ़ सौ प्रश्न पत्र होंगे। लिखित परीक्षा में कुल डेढ़ सौ क्वेश्चन पेपर होंगे और अंक होगा तीन सौ अंकों का होगा, यानी कि एक क्वेश्चन होगा दो नंबर का। और इसमें zero point five negative marking होगी, यानी कि अगर आपका अगर चार गलत हो जाते हैं तो आपका एक नंबर कट जाएगा। और आपको ओ एम आर सीट मिलेगी, उस पर गोल गोल भरते हैं ना पेपर के ऊपर गोल गोल, वही वही होगा, उस पर आपको देख के भरना होगा। और इसमें जो सिलेक्शन का प्रोसीजर होगा वो नॉर्मलाइजेशन होगा। इसमें ये फ़ायदा मिलता है कि भैया कोई ज़्यादा नंबर भी लेके आ जाता है ना और कोई नंबर भी लेके आ जाता है और उसका ऑल ओवर उसका अगर सही बैठ रहा है तो वो कम नंबर वाला भी पास हो जाता है। ये एक तरह का सिस्टम उन्होंने लोगों ने बनाया हुआ है जिसके अंदर की जेन्युइन बंदे जो है, जो जो सच में पढ़ाई वढ़ाई करके उनको उनको लिया जाता है। उसका सूत्र ये रहा, सही उत्तर गुणा में निर्धारित अंक और बटे में सही प्रश्नों की संख्या। और इसके अंदर ये गया कि भाई ओ एम आर सी जो होंगे चार विकल्प होंगे, वो ये चार में से एक पे टिक करना होगा, तीनों पे अगर कर दोगे तो गलत हो जाएगा, आधा भी कर दोगे तो गलत हो जाएगा, क्रॉस भी कर दोगे तो भी गलत हो जाएगा, दोनों अगर दोनों गोलों टच कर गया तो भी गलत हो जाएगा, इसमें समझाया गया है। और इनकी वेबसाइट पे जाके आपको वहाँ पर एक लिखित में जो है वो बाकायदा वहाँ पर दिया हुआ है प्रैक्टिस के लिए, उसको आप देख सकते हैं डाउनलोड वगैरह करने के लिए। और इस वेबसाइट पे ये जो दिखा दिया गया है U P B P dot G O V dot in में, यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह मिलती जाएगी, जैसे कि फिजिकल टेस्ट हो गया, रिटन टेस्ट हो गया, इंटरव्यू हो गया, कुछ भी चीज़ उसकी आपको इस वेबसाइट पे पूरी इन्फॉर्मेशन दी मिलती रहेगी। फिर आप देखते हैं आपका अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण, documents verification and physical standard test D V N P S T. इसके अंदर आपको क्या होगा, दौड़ होगी आपकी फिजिकल टेस्ट में तो ये होगा दौड़ होगी, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में होगा कि आपके पास भाई सारे होने चाहिए, आपकी वेबसाइट पे भी चेक किया जाएगा, आपको स्कूल का सर्टिफिकेट दे रहे हो तो पता चला आप कहीं पे छत्तीसगढ़, झारखंड या यूपी के किसी जंगल झाड़ी में कहीं से भी बना के लिया, छाप कर या प्रिंट करके लेकर आ रहे हो तो ऑनलाइन उसकी वेरिफिकेशन की जाएगी। और इसमें दौड़ है, फिजिकल दौड़ होगी। और हाइट के बारे में बताया गया कम से कम जो जनरल होगा उसकी 168 होगी, यानी कि पाँच फुट पाँच इंच उसकी हाइट होनी चाहिए, पाँच छः के लगभग हाइट होनी चाहिए। और, और जो एससी कैंडिडेट के जो लड़के हैं उनकी पाँच फुट होनी चाहिए। और सीना जो होना चाहिए उनका चेस्ट होना चाहिए वो उन्हें उनासी सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाने के बाद चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और अनुसूचित जनजाति और जनजाति के बच्चों के लिए होगी सतहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए और बयासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद।
और जो इसके अंदर है, इसके अंदर ऐसा नहीं होना चाहिए वो बिल्कुल एक्सरे का रिपोर्ट मशीन होने, पतला दुबला होना चाहिए। उसमें शरीर में फुलाने के बाद थोड़ा चौड़ा और थोड़ा होना भी चाहिए, क्योंकि भाई पुलिस की जॉब है तो उसमें तो हष्ट पुष्ट और तगड़ा बंदा होना चाहिए। तो यानी कि अब जो बंदा फुला नहीं पा रहा ना पाँच सेंटीमीटर तो उसको भी फेल कर देंगे। यानी कि नॉर्मल भी होना चाहिए और फुलाने के बाद थोड़ा शरीर के अंदर चेंज भी होना चाहिए। महिलाओं के अंदर क्या है कि महिलाओं की हाइट जो मांगी गई है वो एक सौ बावन मांगी गई है, जो लगभग ये मान के चलिए चार फुट चार फुट ग्यारह इंच के कर लगभग होती है। और अनुसूचित जाति की और की जो महिलाएँ हैं, बच्चे हैं जो हैं, उनको एक सौ वन फोर्टी सेवन सेंटीमीटर यानी पाँच चार फुट ग्यारह आठ इंच होनी चाहिए। तो चार फुट नौ इंच जनरल लड़कियों के लिए और चार फुट आठ inch S C S T लड़कियों के लिए। और वज़न होना चाहिए उनके पास कम से कम चालीस किलो तो वज़न होना चाहिए। और बाकी उसमें फिजिकल टेस्ट के लिए लगभग थोड़ा कम मिलेगा, जो लड़कों को दिया जाएगा वो थोड़ा कम फिजिकल टेस्ट में होगा। फिजिकल जो होगा इनका दौड़ होगी वो होगी पुरुषों के लिए होगी कम से कम चार चार किलोमीटर होगी, लगभग पाँच किलोमीटर मान के चलो, जो पच्चीस मिनट में करना होगा। अरे पैदल भी चल के जाओगे तो यार आराम से कर जाओगे पैदल पच्चीस मिनट में, अबे यार चार किलोमीटर तो अबे भाई पैदल खाते पैदल भी जाओगे ना मूंगफली खाते हुए तो भी हो जाएगा। उसी तरीके से दो किलोमीटर और ढाई किलोमीटर मान के चलिए चौदह मिनट में पूरी करनी होगी, और वो भी महिलाओं को। और ये जो जो टाइम दिया गया उसके अंदर हो जाना चाहिए। अब बहुत ईजी यार, आराम से अगर एक एग्ज़ाम से फिजिकल टेस्ट से पहले अगर कोई दो हफ्ते पहले भी कर लेगा ना तो बहुत अच्छा कर लेगा। पास फिजिकल टेस्ट पार पास होने के तरीके मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। फिजिकल टेस्ट पास करने के तरीके बताता हूँ दो हफ्ते के अंदर। ये मान लीजिए कि आपकी दौड़ की, आपकी दौड़ का ना ये होगा यहाँ पे, मैं आपको ना फिजिकल टेस्ट पास करने का तरीका बताता हूँ मैं आपको। जैसे कि ये मान लीजिए ये ना ये ये ट्रैक है, ये आप ये ना आपका ट्रैक होगा दौड़ का, ये आपका दौड़ का ट्रैक होगा, ठीक है। और यहाँ से दौड़ स्टार्ट होगी, यहाँ पे बच्चे, यहाँ पे सारे बच्चे खड़े होंगे और ये आपको ये, ये सारा कंप्लीट करना होगा। तो ये जो लंबी लाइन होगी, पचास पचास के ग्रुप में लड़के लड़कियाँ खड़े, लड़के लड़के खड़े होंगे, ग्रुप होगे ना, तो पूरी कोशिश करना आपको ना इस तरफ ये रस्सी, ये जो रस्सी है ना, ये इधर खड़ा होना आपको कैसे भी करके, इधर इस साइड में, इस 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 साइड में आपको खड़ा होना किसी भी तरीके से, इस साइड में, इधर इधर खड़े इधर इधर मत खड़े होना, ना इधर खड़े होना, ना बीच में खड़े होना, ना इस साइड में खड़े होना, क्योंकि यहाँ से दूरी ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आप आप जो करोगे, आप पूरी कोशिश करना कि इस लाइन में इधर इस साइड में घुस जाओ, रस्सी के साथ में इधर इधर खड़े होना, क्योंकि यहाँ से ना दूरी दूरी जो होगी ना बहुत कम कम पड़ेगी। और दूसरा मैं बोल रहा हूँ, ये जो फुटबॉल प्लेयर जो वो जूते खेलते हैं, जो फुटबॉल खेलते हैं ना, वो जूते ज़रूर ले लेना। स्लीव वो प्लेन वो घर के जो जूते होते हैं ना वो मत लेके जाना, क्योंकि उस जूते का बहुत असर पड़ेगा, उससे तुम उससे तुम्हारा बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा।
घर के अंदर जो स्पोर्ट्स शूज़ वगैरह होते हैं ना वो मत लेना। अगर तुम्हें डाउट है कि मैं रहूँगा नहीं रहूँगा, भाई जो फिजिकल में बढ़िया है वो तो कुछ भी पहन के चला जाएगा, उसको कोई, वो तो नंगे पैर भी कर जाएगा। पर मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिसको थोड़ा बहुत कन्फ्यूज हो कि यार मैं फिजिकल कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगी, ठीक है। उसका दो ट्रिक बता रहा हूँ, रस्सी के पास में खड़े होना किसी भी तरीके से, और दूसरा क्या गया यार पाँच सौ पाँच सौ लगा के या कैसे भी करके ना वो जो फुटबॉल प्लेयरों के जो जूते होते हैं ना वो ले लेना, क्योंकि उनके जूतों के नीचे जो कीलें होती हैं उस कील में क्या होगा कि आपकी स्पीड ना ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। अगर स्लिप ले लोगे तो फिसल भी सकते हो, क्योंकि वहाँ की जो ज़मीन होगी, मिट्टी होगी, कंकड़ पत्थर वत्थर होंगे, वो ना नहीं होगी, पकड़ नहीं होगी, नहीं दौड़ पाओगे। क्योंकि घरेलू जो स्पोर्ट्स वगैरह जो होते हैं ना जो हम खरीदते हैं उसमें आप नहीं दौड़ पाओगे, पर वो जो कील वाले जूते होंगे ना वो ले लोगे तो आपकी स्पीड ऑटोमेटिक ना बढ़ जाएगी। और आजकल तो एक कुछ जूते ऐसे आ रहे हैं जो मार्केट में बैंड है, पर आप उसको यूज़ कर लेना, उसके अंदर जंपिंग का होता है, वो भी आप ले सकते हो, उसका नाम मैं भूल गया, वो भी आपके फिजिकल कर सकता है। पर भाई दौड़े चेकिंग कुछ भी हो सकती है। बाकी कील वाले जूते ले लेना, उससे आप हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी ले रहा हूँ फेल नहीं हो सकते आप, अगर उसको कोई बीमारी उमारी नहीं है। आप ये हो गया पास होने का तरीका। अब आगे बढ़ते हैं। फिर होगी, फिर उसके बाद होगी, फिर आयु की छूट होगी इसमें। भाई जो यूपी के रहने वाले हैं उनको तो ज़्यादा एज दी जाएगी, और जो अदर स्टेट वगैरह के जो हैं उनको उतनी छूट नहीं दी जाएगी। जैसे कि आपका हो गया अनुसूची, इसमें उसको पढ़ लेना, इसमें जो दिया हुआ अनुसूचित जाति जनजाति वगैरह के और अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए हो गया, फिर स्वतंत्रता सेनानियों के लिए हो गया, उनके आश्रित, उनके बच्चे, उनकी विधवाओं वगैरह के जो है उनकी उन्नीस सौ चौरानवे और तिरानवे के कुछ एज वगैरह के लिए दिए गए हुए हैं। और ई डब्ल्यू एस के जो बच्चे हैं उनको भी छूट दी गई है दो हज़ार बीस वगैरह के जो है, इसको आराम से पढ़ लेना, उनको भी छूट दी गई है। और जो होम गार्ड्स के, जो यूपी के अंदर जो होम गार्ड्स के कर रहे हैं उनको पिचानवे तक का जो है डेट ऑफ बर्थ में छूट दी गई है। फिर जो अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्गों के अभ्यर्थी हैं जो मूल निवासी है उनको छूट कर दी दी गई है। और जो है वर्टिकल आरक्षण, उसमें एक सारणी दी गई है, जैसे कि अनुसूचित जाति की जो है प्रतिशत इक्कीस प्रतिशत हो गया, और लोक सेवा अनुसूचित जनजातियों, जातियों और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए उन्नीस सौ चौरानवे का है, उसमें आयु में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, उनको सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। उसी तरीके से इन सबको पाँच पाँच वर्ष की छूट दी जा रही है, हर चीज़ के अंदर सबको अपना सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। फिर इसके अंदर जो है क्षैतिज हॉरिजॉन्टल आरक्षण जो है, जो स्वतंत्र सेनानी के आश्रित हैं, बच्चे हैं, विधवा हैं, बच्चे जो भी कुछ है, उनको प्रतिशत दो, दो है, दो प्रतिशत है और उनको सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। आयु में छूट उनको नहीं मिल रही है। जो भूतपूर्व सैनिक है उनको तीन वर्ष की छूट मिल रही है, होमगार्ड वालों को आयु में छूट नहीं मिल रही है। बाकी पाँच प्रतिशत उनकी सीट है, ये सीटें हैं उनकी जो आरक्षण दी गई है, और उनको सर्टिफिकेट वगैरह देना पड़ेगा। महिलाओं के लिए बीस प्रतिशत जो है। फिर उसमें देख लेते हैं भाई आप जो है क्षैतिज और हॉरिजॉन्टल जो है वो उनका एक अलग नियम है, वो आप देख सकते हो। बाकी वो कुछ नहीं है यार, ये जो सिंपल बंदे हैं ना वो तो चुपचाप भर देना, बाकी जिनके पंगे हैं ना एज के, शादी वादी के, कुछ के स्वतंत्रता सेनानी वगैरह, उनके लिए उनको वो पढ़, उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम है, उनके लिए थोड़ा अलग से रूल रेगुलेशन है। बाकी जो नॉर्मल है अपना भर देना आराम से, उनके लिए कुछ नहीं है।
ये सब उन्हीं के लिए भाई जो घायल हो गए थे, गोली से हो गए थे, जो जो फरार हो गए थे, घोषित हो गए थे, पेशे कांड वगैरह जो है, आज़ाद हिंद के सदस्य वगैरह जो है, उनके लिए उनके लिए ये सब है। भूतपूर्व सैनिक वगैरह के लिए भी वो समझ जाएंगे, जो भूतपूर्व सैनिक नहीं है उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आरक्षण वगैरह के लिए भी इसमें जो है वो है, भूतपूर्व सैनिक के जो बच्चे और उनकी स्त्री वगैरह बच्चों के लिए है, उन ये भूतपूर्व सैनिक वाले पढ़ेंगे बस। और उनको हाँ, अप्लाई ऑनलाइन किस तरीके से अप्लाई करना है, अप्लाई करने का तरीका है जो आपको गूगल में जाके टाइप करना है H T T P S slash U P P B P S D dot G O V dot in पर जाके ऑल नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट आएगा, उस पर क्लिक करना है। फिर उस पर ये लिखा होगा आरक्षी नागरिक पुलिस के लिए कैंडिडेट्स रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आगे प्रक्रियाओं को पूर्ण करना होगा। फिर अपनी और एक और बात ध्यान रख लेना, कुछ भी अप्लाई करने से पहले अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो सो और सिग्नेचर और अंगूठा को जो है फ़ोटो खींच के अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर रख लेना या मोबाइल में सेव करके रख लेना, क्योंकि भरते टाइम पे फिर आप करोगे तो ना वो वेबसाइट दस पंद्रह मिनट ऑटोमेटिक बंद हो जाती है, इसलिए पहले से ये सब करके रखना। और आपको फिर चार सौ रुपये का जो ऑनलाइन करना होगा भाई, आप डेबिट कार्ड से कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से, यू पी I से कर सकते हो, या ये फ़ोन पे और पेटीएम और ये गूगल पे वगैरह से, इन सबसे भी कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आपको ये फ़ोन नंबर जो है आपका zero four four slash four seven seven four nine zero one zero दिया गया है, इस पर जाके आप बात कर सकते हो कुछ भी अगर प्रॉब्लम हो तो। और इसमें ऑनलाइन शुल्क का भुगतान इसके अंदर ये बताया गया कि अगर कुछ भी चीज़ अगर जो सबमिट होगी उसका प्रिंट आउट आप निकाल लेना, फ़ोटो भी निकाल लेना, या उसका जो सबमिट करने के बाद जो उसकी डिटेल वगैरह होगी उसको आप निकाल लेना, और लास्ट में पूरा देख चेक करने के बाद आपको उसको सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। और अगर मान लीजिए कि कुछ गलती वलती भी हो जाती है तो अठारह जनवरी तक last date है, उसके बाद आप कर सकते हो, ठीक है। अब ये डिजी लॉकर के बारे में बताया गया है, जैसे कि जो बच्चे जो अपना सर्टिफिकेट वगैरह अपलोड करने के लिए पूछ, उसके अंदर जो अब ये नया ऑप्शन दे दिया है, इसके ये जो डिजी लॉकर है इसका ये मतलब है कि भारत सरकार ने डिजी लॉकर एक सरकारी ऐप बना दिया है, जिसमें कि ऑल इंडिया के सारे सरकारी स्कूल, इंस्टीट्यूट, कॉलेज, विश्वविद्यालय सबको इसमें जोड़ दिया गया है। अगर आप यूपी से पढ़े लिखे हो, मद्रास से हो, चेन्न मुंबई से हो, बंगाल से हो, कहीं से भी हो, तो आपका आप अपना रोल नंबर जाओगे, अपना स्टेट सेलेक्ट करोगे, डाउन इसको डाउनलोड करोगे, मोबाइल नंबर डालोगे, ओटीपी से अपना करोगे, फिर आधार डालोगे, उससे आप लिंक कर लोगे। फिर वहाँ पे यूनिवर्सिटी वगैरह चेक करोगे कि भाई कोई कलकत्ता का है, मद्रास का है, बंगाल का है, यूपी का, बिहार का, दिल्ली का है। वहाँ से आप अपना स्कूल बोर्ड को सिलेक्ट करोगे, फिर उसके अंदर आपका रोल नंबर मांगा जाएगा, स्कूल का नाम मांगा जाएगा, फिर वो आपका सर्टिफिकेट जो है डाउनलोड कर देगा, वेरीफाई कर देगा। तो अब सरकार ने क्या करा कि आपका जो है सर्टिफिकेट को अपलोड करने वगैरह के नहीं है, आपको सिर्फ डिजी लॉकर जो है उसी को अपलोड करना होगा, मतलब वो उससे लिंक हो जाएगा, वो वो सरकारी वेबसाइट जो है ऑटोमेटिक ही ऑनलाइन सारा चेक कर लेगी। आपको मैंने बता दिया कि जो आपको फोटोग्राफ और हस्ताक्षर की जो है वो आपको डेस्कटॉप पे फ़ोटो खींच के रख लेना है, जिस जो कम से कम जो है बीस के बी में होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा पचास के बी में होना चाहिए, और जो सिग्नेचर है वो पाँच के बी में और ज़्यादा से ज़्यादा बीस के बी में होना चाहिए।
और इसको अगर फ़ोटो वोटो में अगर कुछ करना है तो वो एक तरीका है कि यार गूगल में टाइप करो भाई, जिसकी इसमें लिख दोगे ना भाई वो फ़ोटो इमेज मिनिमम बीस K B to fifty K K B, तो वो उस पर वो सीधे लिंक ओपन हो जाएगा, उस पर आप अपलोड कर सकते हो। और फोटो कैसे होना चाहिए भाई, चेहरा साफ नज़र आना चाहिए बिल्कुल, उस पर कोई छाया नहीं होनी चाहिए, कोई चश्मा लगा नहीं होना चाहिए, कोई टोपी नहीं होनी चाहिए, दोनों कान दिखने चाहिए सामने की तरफ, चेहरा आँखें वाँखें बिल्कुल होने चाहिए, और छः महीने का कोई पुराना नहीं होना चाहिए। और जो उसके पीछे का जो पृष्ठभूमि होना चाहिए वो सफ़ेद कलर का होना चाहिए या हल्का ग्रे कलर का होना चाहिए। और जो उसका जो चेहरा है बिल्कुल सामने सामने की तरफ होना चाहिए, नाक और ठुड्डी बिल्कुल सामने की तरफ, ये नहीं कि वो तिरछी इधर देख रहा है उधर देख रहा है, बिल्कुल क्लियर, वरना तुम्हारा नुकसान होगा, पैसे भरने के बाद भी आपके कैंसिल हो जाएगा। सीधा कैमरे की तरफ होना चाहिए, चश्मा वगैरह नहीं होना चाहिए, टोपी मफलर वफलर गले में कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक, या तो टी शर्ट या कमीज होना चाहिए, इसी चीज़ में बताया गया है। और फ़ोटो वगैरह आप देख सकते हैं, जो है पाँच सेंटीमीटर चौड़ा, एक पॉइंट सेंटीमीटर लंबा कागज़ के टुकड़े पर आपको कलर से जे पी जी के करेंगे, स्कैन वगैरह करके अपलोड करेंगे। और ऑनलाइन, और इसमें जो कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया में अभ्यर्थी प्रथम चरण में अपना पंजीकरण करेंगे, द्वितीय चरण में ऑनलाइन शुल्क का भुगतान करेंगे, तीसरे चरण में जमा करने के उपरांत अभ्यर्थी पुण्य वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन पत्र पूरे विवरण के साथ भरकर जमा करेंगे। उसके बाद फिर अपना प्रिंट आउट आप ले लेंगे। बाकी भर्ती से संबंधित वही है यार कि अगर बाद में कोई फ्रॉड पाया जाता है, कोई लड़ाई झगड़ा करता है, कोई चोरी चकारी में, कोई डकैती में, कोई मर्डर में, कोई किसी ने कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दिया है, किसी ने डेट बढ़ा दिया, किसी डेट ऑफ बर्थ बना दिया, नाम का सरनेम गलत है, सर्टिफिकेट पर नाम कुछ और है, बाप का नाम कुछ है, शर्मा का बर्मा बना हुआ है, कुछ ये बना हुआ है, तो वो अगर बाद में सेलेक्ट होने के बाद में पता चल चलता है तो इनके पास पूरी पावर है, वो उसको निकाल देंगे उसी टाइम पे, कानूनी कार्रवाई भी कर सकते हैं अगर कोई मिसबिहेवियर करता है, मारपीट करता है या किसी भी तरीके का होगा। और इसमें यह बताया कि जो अंतिम जो निर्णय होगा वो इन, इन्हीं के पास पावर होगा, वो बच्चा जाके कहीं कोर्ट में केस भी नहीं कर सकता, कहीं पे जाके अपील नहीं कर सकता, ना हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में कहीं नहीं कर सकता। और ये और ये लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम जो आपका एग्ज़ाम आएगा वो सामान्य ज्ञान का आएगा, और ये सारी की सारी जो है सिलेबस है, इसी में से क्वेश्चन आएंगे, एक दो एक दो क्वेश्चन करके आपका जो जैसे कि ये लूसेंट है, ये एक तरह से समझ लीजिए जो सामान्य ज्ञान है ना, लूसेंट खरीद लेना, दो सौ तीन सौ रुपये के लूसेंट आता है, उसको अच्छी तरीके से चार्ट जाना अच्छी तरीके से, उसमें से हंड्रेड परसेंट तुम्हारा ही आएगा। फिर आ गया सामान्य हिंदी का हो गया, हिंदी में से आपका वही हो गया भाई भाषाई व्याकरण, मौलिक ज्ञान हो गया, वर्णमाला, तद्भव तत्सम वगैरह जो है, अव्यय उपसर्ग वगैरह जो है, हिंदी हिंदी की बुक आएगी, उसको भी अच्छी तरीके से सीख लेना, या यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो वो सब देख लेना। फिर थोड़ा सा आपका होगा न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी, संख्यात्मक और मानसिक योग्यता। संख्यात्मक मतलब वही होगा कि भैया इस राम ने शाम को पाँच रुपये में आम बेचा और उसको इतने का लॉस हुआ, तो किस कितने प्रतिशत का लॉस हुआ, या फिर वो बोट इतने स्पीड से वो पानी में लेके जा रहा है तो वो इतने से लेके जा रहा है, उसने फिर मूलधन ब्याज ये सब ये सब हो गया। फिर मेंटल एबिलिटी का मतलब हो गया भैया जो राजू है वो दस किलोमीटर पूरब की तरफ चलता है, फिर दाहिने मुड़ता है, फिर पाँच किलोमीटर चलता है। फिर इस तरफ से न्यूमेरिकल वगैरह जो आएंगे भैया कि दो की फिर होगा, डिस्काउंट लॉस वगैरह ये सब है, ये सब आप देख सकते हो। मेंटल योग्यता में बताई दिया मैंने आपको, ये आपका सिलेबस है। फिर मानसिक उपलब्धि के लिए होगा आपका मेंटल एप्टीट्यूड हो गया उसमें। फिर लो पॉलिटिकल साइंस के हो गए, जनहित के हो गए, इसमें कुछ आपके जो आज और अपडेट जो बच्चे अपडेट भी रहना पड़ेगा, आजकल जो कानून पास हो रहे हैं किस तरीके के होते हैं, और इंटरेस्ट ये कुछ एक तरह से लॉ पॉलिसी सामाजिक ज्ञान इन सबसे भी जुड़े हुए क्वेश्चन आएंगे। यानी कि अपना पिछले छः महीने के ना, यानी कि 2022-21 के सारे के सारे ना करंट अफेयर ले लेना, करंट अफेयर अपडेट है वो देख लेना, ये पूरा करंट अफेयर का इसमें बताया गया इसमें। और तार्किक वगैरह जो है, खाली स्थान वगैरह जो है वो तो आप पता ही होगा कि विजुअल जैसे दो पाँच छः होता है उसके आगे डैश खा, खाली स्थान होता है, उसके बाद उसमें क्या आएगा ये इसमें बताया गया। और ये प्रारूप वगैरह ये उनके लिए जो है S C S T act के पास सर्टिफिकेट नहीं है फिर भी वो बिलोंग करते हैं तो उनको उनके लिए सर्टिफिकेट है प्रारूप नंबर वन। वो ये प्रिंट आउट निकालेंगे जाके अपने एस डी एम वगैरह से मोहर लगवाएंगे कि हाँ जी हम हैं पर हमारे पास सर्टिफिकेट नहीं, इसमें मोहर लगा दो। इसी तरीके से ओ बी सी वालों के लिए, पिछड़ा वर्ग वालों के लिए कि वो उनकी जाति तो पिछड़ा वर्ग में आती है पर उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, तो ये प्रिंट आउट निकाल के वो अपने ज़िले के तहसील वगैरह में जाके फोटो ये स्टम्प लगा के सबमिट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से जो स्वतंत्रता संग्राम वगैरह के हैं जिनके पास प्रूफ है, दूसरे भाई किनको अवार्ड मिला हुआ है, कुछ मिला हुआ है पर उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, तो उनके लिए उनके बच्चों के लिए कि वो उनमें बताएंगे कि भाई मेरे माता पिता दादा दादी जो भी थे वो लोग स्वतंत्रता सेनानी थे और इस पर स्टम्प लगा के आपको जिलाधिकारी से वेरीफाई करके सबमिट करना होगा। इसी तरीके से जो होंगे जो ई डब्ल्यू एस के जो बच्चे होंगे उनको भी ये फॉर्म भर के सबमिट करना होगा अगर उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो। और इनकी डिटेल है कि भैया कौन कौन करेंगे, कि उनके पास ये भाई पाँच एकड़ की कृषि भूमि नहीं होनी चाहिए, एक हज़ार वर्ग फीट की जो है क्षेत्रफल नहीं होना चाहिए, सब सब चीज़ें इसमें दी गई हैं। और इसमें उत्तर प्रदेश सरकार का कार्यालय का ये कार्यालय का है, इसमें आपका कोई लेना देना नहीं है। फिर प्रारूप गया ये जो है जो सरकारी नौकरी में यानी कि जो यूपी के यूपी के सरकारी विभाग में नौकरी कर रहे हैं उनको एक तरह से एनओसी वगैरह के जो है परमिशन वगैरह अपने डिपार्टमेंट से लेनी होगी और इसको फटाफट सबमिट कर देना। अभी देखो एक और बहुत अच्छी जॉब आई हुई है कल, उसकी भी नोटिफिकेशन मैं डालता हूँ अभी।